नमस्कार, jansatya news में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ सुनैना सिंह। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। कोरोना से बचने के लिए भारत ने तमाम जरूरी कदम उठाए हैं, लेकिन इस सब के बावजूद Delhi के Hazrat Nizamuddin से जो खबर सामने आई, उसने भारत में कोरोना के खतरे बढ़ने की आशंका को तेज कर दिया है। दरअसल Delhi के निजामुद्दीन इलाके में 1 से 15 मार्च के बीच tabligh-E-Jamat के करीब 1400 लोगों ने शिरकत की थी, जिसके बाद Delhi Police और CRPF के साथ ही मेडिकल टीमें रविवार रात निजामुद्दीन गई थी, जिसके बाद प्रशासन ने बसों के जरिए इन लोगों को अस्पतालों में शिफ्ट किया और इलाके को सील कर दिया। इनमें से 200 लोग कोरोना संदिग्ध पाए गए हैं और 24 लोगों में कोरोना वायरस की पुष्टि हुई है। हालात ज्यादा गंभीर इसलिए भी हो गए हैं क्योंकि इस आयोजन में शामिल हुए तेलंगाना के 6 लोगों की कोरोना वायरस से मौत हो गई है। Delhi आने से पहले ये ग्रुप 27 फरवरी से 1 मार्च के बीच मलेशिया गया था, जहां ये लोग एक धार्मिक जलसे में शामिल हुए थे। आपको बता दें कि tabligh-E-Jamat में सऊदी अरब, इंडोनेशिया, दुबई, उज्बेकिस्तान और मलेशिया सहित कई देशों के प्रचारकों के साथ ही भारत के अलग-अलग हिस्सों से आए करीब 600 लोगों ने भी हिस्सा लिया था। वहीं इस घटना के बाद उत्तर प्रदेश पुलिस ने पश्चिमी यूपी के कई जिलों में अलर्ट जारी करते हुए कहा कि निजामुद्दीन में हुई jamaat में शामिल अपने इलाके के लोगों की पहचान करके उनकी मेडिकल जांच कराई जाए। आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले श्रीनगर में कोरोना पीड़ित एक शख्स की मौत हो गई थी, वो भी tabligh-E-Jamat का हिस्सा थे। महामारी कोरोना वायरस को लेकर देश में जंग जारी है। कोरोना वायरस से निपटने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में 14 अप्रैल तक लॉकडाउन घोषित कर रखा है। इसी बीच Social Media पर लॉकडाउन को 14 अप्रैल से आगे बढ़ाने की खबरें वायरल हो रही हैं, जिस पर कैबिनेट सचिव राजीव गौबा ने इस खबर को महज अफवाह बताया। उन्होंने वायरल हो रही इस खबर पर हैरानी जताते हुए कहा कि 21 दिनों के लॉकडाउन की डेट को आगे बढ़ाने की सरकार की कोई योजना नहीं है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के पीआईबी ने ट्वीट कर बताया कि कैबिनेट सचिव राजीव गौबा ने मीडिया में आ रही उन खबरों का खंडन किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि सरकार बंद को आगे बढ़ा सकती है। आपको बता दें कि मीडिया में आ रही खबरें और कुछ अफवाहों में दावा किया जा रहा है कि सरकार 21 दिन के बंद की अवधि खत्म होने के बाद इसे और बढ़ा सकती है। कैबिनेट सचिव ने इन खबरों से इनकार किया और कहा कि वो निराधार है। वहीं उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ कोरोना के खतरे के चलते यूपी में किसी भी प्रकार की कोताही नहीं बरतना चाहते और यही वजह है कि सीएम योगी ने कल नोएडा का दौरा करने के बाद अधिकारियों के साथ हुई मीटिंग में लापरवाही बरतने वाले गौतम बुद्ध नगर के डीएम और सीएमओ को जमकर लताड़ लगाई थी, जिसके बाद आज सीएम योगी ने गाजियाबाद पहुंचकर व्यवस्थाओं का जायजा लिया। सीएम योगी के अचानक हुए इस दौरे से गाजियाबाद स्वास्थ्य विभाग के साथ ही गाजियाबाद प्रशासन में भी हड़कंप मच गया।
सीएम योगी संतोष हॉस्पिटल का जायजा लेने के बाद सीधे हिंडन एयरबेस पहुंचे, जिसके बाद कोरोना से निपटने के लिए सीएम योगी ने अपना मेरठ और आगरा दौरा रद्द करके लखनऊ का रुख किया। बताया जा रहा है कि सीएम अब आगे कोई दौरा नहीं करेंगे। वहीं लखनऊ में कोरोना से निपटने के लिए सीएम अधिकारियों के साथ हाई प्रोफाइल मीटिंग भी करेंगे। उधर दूसरी तरफ कोरोना की मार झेल रहे यूपी के लोगों के हितों को लेकर सीएम योगी ने बड़ी पहल की है। सीएम योगी ने रोजगार की तलाश में दूसरे राज्यों में गए यूपी के लोगों का ख्याल रखने के लिए देश भर के 20 राज्यों के मुख्यमंत्रियों को पत्र लिखा है। अपने पत्र में सीएम योगी ने दूसरे राज्यों के मुख्यमंत्रियों से यूपी वासियों का ध्यान रखने का अनुरोध किया है। पत्र में सीएम योगी ने आश्वासन देते हुए लिखा है कि इस संकट काल में यूपी में रह रहे प्रत्येक व्यक्ति की हर संभव मदद की जाए, उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति सुनिश्चित करते हुए उनके स्वास्थ्य का भी पूरा ध्यान रखा जाएगा। पत्र में उस राज्य के नोडल अधिकारियों के नाम और नंबर का भी उल्लेख किया गया है। पत्र में सीएम योगी ने कहा कि प्रदेश के प्रत्येक व्यक्ति को रोजमर्रा की वस्तुओं की प्रशासन के माध्यम से door to door step delivery सुनिश्चित की जा रही है। यूपी की योगी सरकार की ओर से देश के विभिन्न राज्यों में बसे यूपी के लोगों की सहायता के लिए देश के लगभग सभी राज्यों में वरिष्ठ प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों की तैनाती की गई है। इसके साथ ही कोरोना से जूझ रहे लोगों के किराए की परेशानी को देखते हुए यूपी की योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। योगी सरकार ने लॉकडाउन के दौरान मकान मालिकों से किराएदारों से किराया नहीं वसूलने का निर्देश दिया है, जिसके बाद बिजनौर के डीएम रमाकांत पांडे ने मकान मालिकों से किराएदारों से किराया नहीं वसूलने की अपील की है। इसके साथ ही डीएम ने ये भी आश्वासन दिया कि लॉकडाउन के दौरान बकाये को लेकर किसी के भी बिजली कनेक्शन को नहीं काटा जाएगा।
जो किराए पर लोग रह रहे हैं उनके बारे में जैसा कि शासन के निर्देश हैं, मकान मालिकों से यही अपेक्षा है कि वो इस महीने का किराया न लें और कोई विद्युत कनेक्शन नहीं काटा जाएगा। विद्युत कनेक्शन सतत चलता रहेगा, बिजली की सप्लाई भी रहेगी।
कोरोना वायरस से देश भर में जंग जारी है। इसी बीच मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान ने मजदूरों के खातों में एक एक हजार रुपए ट्रांसफर किए हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि आज कोरोना वायरस जैसे संकट से हम लड़ रहे हैं, लेकिन संकट के समय सरकार आपके साथ खड़ी है। उन्होंने बताया कि मैंने सिंगल क्लिक से आठ दशमलव पिचासी लाख श्रमिकों के खातों में अट्ठासी करोड़ पचास लाख नवासी हजार रुपए की राशि ट्रांसफर कर दी है। वहीं अपनी आदत से मजबूर पाकिस्तान ने एक बार फिर से अपना बड़बोलापन दिखाते हुए भारत पर निशाना साधा।
पाकिस्तान के पीएम इमरान खान ने एक बार फिर पाक में कोरोना को लेकर देशव्यापी लॉकडाउन से इनकार करते हुए कहा कि ये सफल नहीं हो पाएगा। उन्होंने इस दौरान भारत में कोरोना को रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन को लेकर पीएम मोदी पर भी तंज कसा। उन्होंने कहा कि पीएम मोदी को अपने फैसले के लिए जनता से माफी मांगनी पड़ी है। इमरान ने ये बातें देश के नाम अपने संबोधन के दौरान कही। इमरान ने कहा कि अगर हम देश के लोगों को खाना उपलब्ध नहीं करा सकते तो ये लॉकडाउन सफल नहीं हो सकता। भारत को देखिए, जहां लॉकडाउन लगाने के बाद आज पीएम मोदी को माफी मांगनी पड़ी है। इमरान ने और क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं।
हमारे साथ हमसाया मुल्क में देख लें, उनकी हुकूमत ने फैसला किया या दो या तीन दिन पहले कि सारा हिंदुस्तान को वो लॉकडाउन कर देंगे। आज वहाँ हालात देख लें, आज हालात ऐसे हैं कि उनके प्राइम मिनिस्टर ने कौम से माफ़ी मांगी है और माफ़ी ये मांगी है कि मैं, हमने बड़ी सोचे समझे बगैर लॉकडाउन कर दिया था। और अब हिंदुस्तान का मसला क्या है? हिंदुस्तान का आज मसला ये है कि अगर वो इस लॉकडाउन को अब, अब हटाते हैं तो कोरोना वायरस फैल जाती है, क्योंकि पब्लिक फिर से मिलना शुरू हो जाएगी, सड़कों पे आ जाएगी, काम शुरू कर देगी। और अगर वो लॉकडाउन को रखते हैं जिस तरह का उन्होंने लॉकडाउन किया है, तो लोगों का खदशा है भूख से मरने का। आज ही लोग सड़कों पे आ गए हैं, भूखे लोग हैं। अगर लोगों के पास खाना नहीं है तो उनको क्या फर्क पड़ेगा कि अगर वायरस से कोई लोग मरते हैं नहीं, वो तो भूख से मर रहे हैं।
वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ओर से 14 अप्रैल तक देश में किए गए लॉकडाउन का सही तरीके से पालन नहीं किया जा रहा। इसका जीता जागता उदाहरण यूपी के बिजनौर जिले में स्थित सब्जी मंडी में देखने को मिला, जहां मुंह पर बिना मास्क लगाए और बिना सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए लोग सब्जी की खरीदारी कर रहे थे। इसके बाद पुलिस सब्जी मंडी में पहुंची और लोगों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन लोग पुलिस की बात को भी अनदेखा करने लगे, जिसके बाद पुलिस को मौके पर ही कई लोगों को मुर्गा बनाकर उठक बैठक करवाने के लिए मजबूर होना पड़ा। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। हमारे और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार।